गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं हूं VB TECHNO से। रिसेंटली ये अपना मशीन है जो liquid filling machine है, ठीक है। इसमें जिसमें आपका थ्री साइड सीलिंग होगा, जिसमें आप काफ़ी सारे आइटम लिक्विड लिक्विड फिलिंग में आप कर सकते हैं। जैसे कि Shampoo आपको पैक करना है, ठीक है, सिंगल सिंगल पाउच पैक करना है या लड़ी में पैक करना है तो ऐसे कर सकते हैं इसके अंदर। दूसरा है कि tomato ketchup है, juice है, घी है, बटर मिल्क है, मिल्क है, ठीक है, वो सारी आइटम इसमें पैक कर सकते हैं। पन्नी का पाउच बनाना है, ठीक है, वो भी इस, इसमें आप पैक कर सकते हैं। इसमें आप है ना फाइव एम एल से लेकर डेढ़ सौ एम एल तक पैक कर सकते हैं। कुछ करना नहीं, एफ जेड एल हंड्रेड की तरह ही सेम है। उसमें आप सारी आइटम पैक कर सकते हैं, मसाला वगैरह। इसमें आप लिक्विड पैक कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा आपको एफ जेड एल हंड्रेड की तरह आपको रोल लगा देना है, ठीक है। फर्क इतना ही कि इसमें थ्री साइड सीलिंग है, इसमें भी नीचे है ना व्हील्स वगैरह दे दिए हैं, तो आप इजीली इसको कहीं पे भी मूव कर सकते हो, ठीक है। ये तो टोटली इसमें क्या है कि आपको कंप्रेसर लगेगा अलग से, वो आपको लेना पड़ेगा। थ्री एच पी का कंप्रेसर लगेगा जो मतलब न्यूमेटिक का काम करेगा पूरा। और ये कैसे पूरा वर्क करता है वो हम आपको ये, ये वीडियो में पूरा लाइव दिखाना है, कुछ करने की जरूरत नहीं है। पूरा ये पन्नी वगैरह आपने लगा दिया, ठीक है। फिर अपना जो भी मटेरियल रखना है वो हॉपर के अंदर रख देना है, जो भी लिक्विड आपको फिल करना है। और यहाँ से पीछे से आपको है ना कंप्रेसर का एक लाइन लगा देना है। फिर जो भी आपको एम एल वगैरह सेट करना है वो कर देना है, फिर तुरंत चालू करना है। तो आपको लड़ी में ऐसे ये लड़ी में करना है तो लड़ी में भी कर सकते हैं। बाकी देखिए आप ये सिंगल सिंगल पाउच करना है तो भी कर सकते हैं। इसमें इंजन oil वगैरह रहता है, वो पैक करना है तो भी हो जाएगा। काफ़ी सारी लिक्विड आइटम इसके अंदर पैक कर सकते हैं, ठीक है। tomato ketchup है, चटनी है, ठीक है, सॉस है वगैरह, वो सारी आइटम इसमें आप पैक कर सकते हैं। तो पूरा कैसे वर्क होता है पूरा ये एस एस बॉडी में आएगा, ठीक है। पूरा कैसे वर्क करता है उसका लाइव डेमो देखते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं। आप देख सकते हैं ये पूरा हॉपर है। हॉपर में आपका जो भी मटेरियल वो रख देना है और यहाँ से आप अपना जो भी एम एल सेट करना है, कितना लिक्विड फिल करना है, जो भी मटेरियल है वो यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। यहाँ दो सेंसर दे दिए हैं, ठीक है, यहाँ से पूरा सेट कर सकते हैं। और टोटली एस एस बॉडी में आएगा, सिंगल फेस है, घरेलू लाइट से ही चल जाएगा आपका, ठीक है। और कंप्रेसर भी आपको लगेगा इसमें, तो वो अलग से रहेगा पूरा आपका, पूरा ऐसे रोल आपको लगा देना है। चलिए अभी लाइव डेमो देखते हैं पूरा, ठीक है। देखिए tomato ketchup रख दिया है इसके अंदर, ठीक है। और यहाँ पे जो भी एमएल रखना है यहाँ पे सेट कर दिया है। फिर उसके बाद आपको यहाँ से स्टार्ट कर देना है, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट कर दिया, ये देख सकते हैं आप पूरा आपका पाउच भी लीक नहीं होगा, एकदम अच्छी तरह से पैक होगा। लड़ी में करना है तो लड़ी में भी कर सकते हैं, सिंगल सिंगल करना है तो भी कर सकते हैं। देखिए आप, आप देख सकते हैं पूरा इसका वर्किंग, ठीक है। आप देख सकते हैं पाउच की क्वालिटी वगैरह, ठीक है ना, एकदम प्रोफेशनल पैक होगा, लीक नहीं होगा आपका। तो मतलब कोई भी आइटम आपकी इसके पैक कर सकते हैं। Shampoo है, oil है, घी है, दूध है, छाछ है वगैरह, लिक्विड फॉर्म में जो भी चीज़ है वो आप आराम से इसमें पैक कर सकते हैं, ठीक है। तो पूरा ऐसे ही आपको काम करना है। बाकी अधिक जानकारी चाहिए नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर भी दे दिया है, आप मशीन ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है।
બનાવી નાખો ફટાફટ.
ठीक है, आप देख सकते हैं पूरा कितने टाइम में कितना पाउच बन गया है। बस आज के लिए उतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।